यूपी के वारान से इस्थित्काशी विश्वनात ग्यान वैपी भूमी स्वामित विव्याद मामले में इलाहवाद हाई कोट ने मंगलवार को फैसला सुनाया है जग जस्टिस रोहित रंजन अगरवाल की पीठ ने मालिकाना हक विवात के मुकदमे को चुनौती देने वाले अंजुमन इंतिसाम्या मस्जित कमेटी द्वार दायर या चिकाओं को खारिश कर दिया है कोट ने कहा है कि मुकदमा देश के दो प्रमुत समुदायों को प्रभावित करता है हम ट्राइल कोट को छे महीने में मुकदमे का सिक्ल फैसला करने का निर्देश देते हैं लहवाल हाई कोट ने ये भी कहा कि एक मुकदमे में किये गए ASI सर्वेक्षन को अने मुकदमे में भी दायर किया जाएगा और यदि निचली अदालत को लगता है कि किसी हिस्से का सर्वेक्षन आवस्चक है तो अदालत ASI को सर्वेक्षन देने का निर्देश दे सकती है अन्सुमन इंतिजामिया मस्जित कमेटी और उत्तर प्रदेश सुन्नी सेंट्रल वकफ गोट द्वारा दायर याचिकाओं में ग्यानवापी मस्जित का व्यापक सर्वेक्षन करने के वारा नसी अदालत की 8 अप्रेल 2021 के आदेश को भी चुनोती दी गई है हाई कोट की इस पैसली के बाद माना जा रहा है कि मुस्लिम पक्स सुप्रीम कोट जा सकता है इससे पहले 8 दिसमबर को जड जस्टिस रोहित रंजन अगरवाल ने याचिका कर्ताओं और प्रतिवादी के वकीलों को सुनने के बाद सैसला सुरक्षित रख लिया था वारा नसी में काशिवे सुनार की निकट स्थित ग्यानवापी मस्जित के प्रबंधन की देखपाल करने वाले ही AIMC ने वारा नसी अदालत के समक्ष दायर एक मुकदमे की स्थेता को चनोती दी थी जिसमें हिंदू याचिका करताओं ने उस स्थान पर एक मंदीर की बहाली की मांग की है जहां ग्यानवापी मस्जित है हिंदू बक्ष के वादी के अनुसार ग्यानवापी मस्जित मंदीर का एक हिस्सा है हाला कि अंजुमन इंद्रजाम या मस्जिद कमेटी और यूपी सुनी सेंट्रल वकप बोट का तर्क ये है कि मुकत्मा पूजा स्थल अधिनियम द्वारा निशीद है